Hello students, welcome back to our YouTube channel and B creator. तो आज हम जैसा कि हम वीडियो में पढ़ रहे थे, ठीक है, न्यूमेरिकल एनालिसिस में हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था Simpson one by three rule, ठीक है ना। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Simpson three by eight rule, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका फॉर्मूला देख लेते हैं कि हमारा फॉर्मूला कहता क्या है। तो फॉर्मूला क्या होता है, integral x zero x zero plus n h f x d x equal to, अब ये क्या है थ्री बाई एट, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री एच बाई एट, ठीक है ना। अब हम क्या करते थे, फर्स्ट हमारा क्या होता था y zero plus y n, यानी जो हमारा पहला टर्म प्लस लास्ट का टर्म, फिर हम क्या करते थे थ्री, यहाँ पर हमारा होता था वाई वन वाई टू। अब क्या होगा इसमें, इसमें थ्री बाई एट रूल में एक चेंज हो जाएगा, हम दो सिमिलर लेंगे यानी दो पेयर से लेंगे, एक को छोड़ देंगे। जैसे बाई वन बाई टू लिया तो यहाँ पर हम बाई थ्री को छोड़ देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से बाई थ्री छोड़ दिया, बाई फोर बाई फाइव, ठीक है, इस तरीके से लेंगे। तो यानी एक स्टेप छोड़ रहे हैं तो by n minus two plus by n minus one, ठीक है। अब क्या है, फिर प्लस टू आता था। अब जो हमारा छूटा क्या है, यहाँ से, यहाँ से छूटा क्या है बाई थ्री, तो यहाँ पर हमारा बाई थ्री और उसके आगे हमारा क्या है बाई सिक्स, ठीक है। तो एंड सॉन ये हमारा चलेगा कहाँ तक, बाई एन माइनस थ्री, ठीक है। तो ये हमारा Simpson three by eight rule का फॉर्मूला। अब चलते हैं एक सवाल पर और इसको हम सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन लिख लेते हैं। हमने फॉर्मूला ले लिया है, लिख लिया है और इसके बाद हमने सवाल ले लिया है, ठीक है ना। और सवाल हमारा क्या कह रहा है कि हमें एवेल्यूट करना है, फाइंड करना है integral zero to six e to the power x upon one plus x d x, यानी Simpson three by eight rule की सहायता से हमें इसको सॉल्व करना है। तो हम सॉल्यूशन देखते हैं, हम सेम वही मेथड प्रोसेस करते हैं जो हमने लास्ट लेक्चर में किया था। यहाँ पर n बराबर हमारा क्या हो जाएगा छः, क्योंकि कितने टर्म्स हैं दिख रहे हैं सिक्स। अब h कैसे निकालते हैं, अपर लिमिट, अपर लिमिट कितनी है six minus lower limit zero upon n, number of terms कितने हैं सिक्स। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा सिक्स अपॉन सिक्स यानी वन, ठीक है। अब यहाँ पर हम टेबल बनाएंगे, तो टेबल, टेबल देखेंगे x, यहाँ पर हमारी बाई की टेबल रहेगी। अब जो देख रहे हो आप h, x zero पर h की संख्या यहाँ पर कितनी दिख रही है, तो एक्स जीरो इसका मान आएगा सॉरी जीरो, ठीक है। एक्स वन यहाँ पर एच की वन, एक्स टू two, x three three, x four four, x five five, x six six number of terms. ठीक है, अब इस, अब क्या करना है, हमें y की वैल्यू फाइंड करना है। तो हमें इसको एक टेबल बनाना पड़ेगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, y की जो हमारी वैल्यू क्या है, y इक्वल टू क्या दिया गया है, y इक्वल टू क्या दिया गया है, e to the power x upon one plus x. ठीक है, तो यहाँ पर y zero की वैल्यू कैसे निकलेगी, तो y zero क्या हो जाएगा, e to the power x, यानी e to the power x naught upon one plus x zero. ठीक है, e x zero की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, वन प्लस ज़ीरो, यानी इसका मान क्या होगा, इसका मान वन होता है, वन अपॉन वन, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा वन। तो y zero का मान क्या है, वन। अब y one की वैल्यू, तो y one की वैल्यू यहाँ पर y one ई, ई की power one, one plus one, यानी e की power one upon two. e की पावर वन का जब हम साइंटिफिक कैलकुलेटर से निकालेंगे, अभी मेरे पास है नहीं है तो मैं बता देता हूँ किस तरीके से साइंटिफिक कैलकुलेटर से यहाँ पर दिखेगा आपको साइंटिफिक कैलकुलेटर में एल एन कुछ करके, ठीक है ना, लिमिट एल एम, उसको प्रेस करके शिफ्ट की को प्रेस करना तो ई आपका आ जाएगा और फिर वन कर देना इक्वल टू, तो हमारी वैल्यू आएगी यहाँ से टू पॉइंट सेवन वन। ठीक है, इसमें हम टू का डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा one point three five nine, तो यहाँ से one point three five nine. इस तरीके से आप पूरी वैल्यू निकालेंगे तो हमारी टेबल की वैल्यू मिलेंगी इस प्रकार से। तरीके से हमने टेबल बना ली है और ये हमारी वैल्यू आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, अब हमें फॉर्मूला यहाँ पर पुट करना है। तो हम लिखेंगे by Simpson three by eight rule. क्या कहता है हमारा, क्या है, integral zero to six e to the power x upon one plus x d x. ठीक है ना, यहाँ पर थ्री एच अपॉन एट, छह टर्म्स हैं तो छह टर्म्स तक हमारे हमें जाना है। तो पहला टर्म्स क्या होगा, y zero plus y six. ठीक है ना, अब हमारा क्या था थ्री, ठीक है, ऑड नंबर, तो यहाँ पर बाई वन और बाई टू हमने बताया था दो पेयर्स लेना है, एक को छोड़ देना है, तो बाई थ्री यहाँ से छूट जाएगा, फिर ब, फिर बचेगा क्या, y four plus y five. ठीक है, फिर हमें इवन नंबर जो हमारा छूटा था वो हमें लिख देना है क्या, बाई थ्री, और इसके आगे हमें जाना नहीं है क्योंकि बाई फोर बाई फाइव ये लिख गया है और बाई सिक्स हमारा पहले टर्म्स, तो यहीं तक हमें करना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। तो हमारी एच की वैल्यू क्या है, वन है, three into one upon eight, और बाई जीरो की वैल्यू क्या है वन, और बाई सिक्स की वैल्यू क्या है seven fifty seven point six three six, और यहाँ से थ्री Three plus Y one की वैल्यू क्या दी गई है? One point three five nine Y two की value two point four six three यहाँ से बाई फोर की value ten point nine one nine और यहाँ से बाई फाइव की value twenty four point seven three six plus अब यहाँ से ये चारों वैल्यू हमने यहाँ पर लिख दी है, फिर two multiply by three five point zero two one. यहाँ से जब हम इसको पूरा सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर की सहायता से साइंटिफिक तो यहाँ से हमारा वैल्यू क्या मिलेंगी? पूरा हमें जब हम जब हम यहाँ से पूरा इनको सॉल्व करेंगे तो हमारे यहाँ से वैल्यू मिल जाएगी seventy point one six six और यही हमारा आंसर होगा। ठीक है ना? Integral zero to six e to the power x one plus x d x. इसका मान Simpson three by eight rule की सहायता से ये वैल्यू आएगी। ठीक है? तो वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाले नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहें। धन्यवाद।